So, hi everyone, this is Muskan, your mentor of physical science. So, I welcome to you all on the PW IIT JAM and CSIR NET YouTube channel. So, finally आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 3 month strategy for the IIT JAM physics examination.
So hi everyone, my name is doctor Monika Sharma. जैसे कि आप सब लोग ऑलरेडी जानते हैं और बहुत दिनों से एक रिक्वेस्टेड वीडियो बच्चे बहुत डिमांड कर रहे थे कि मैम फिजिक्स का स्ट्रैटेजी वीडियो कब आने वाला है। So wait is finally over और आज हम डिस्कस करने वाले हैं फाइनली कि थ्री मंथ्स में आप IIT jam को कैसे डील कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं मैम, चलिए।
बिल्कुल मैम। सो, अगर हम बात करें सबसे पहले थोड़ा सा डिटेल के बारे में जान लेते हैं कि IIT jam exam कौन कंडक्ट करा रहा है, फाइनली है क्या ये एग्ज़ाम्स। तो बात करें तो जैसा कि आप जानते हो कि इस बार जो IIT jam exam conduct कराया जा रहा है वो आईआईटी मद्रास इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करा रही है। और ये जो एग्ज़ाम होता है बेसिकली नेशनल लेवल का एग्ज़ाम होता है। इस एग्ज़ाम की हेल्प से आप अपनी एमएससी को परस्यू कर सकते हो, आप अपनी एमएससी में एडमिशन ले सकते हो, किसी भी आईआईटी में ले सकते हो या फिर किसी एनआईटी में आप इस एग्ज़ाम के थ्रू एडमिशन ले सकते हो।
यस मैम, इम्पॉर्टेंटली ये भी बात है, इवन अगर मेंशन किया जाए तो जैम के बेसिस पे आप मास्टर्स तो परस्यू कर ही सकते हो, साथ ही साथ कुछ प्लेसेस ऐसे हैं टारगेटेड जहाँ पे आप इंटीग्रेटेड पीएचडी के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। मैम ने ऑलरेडी आपको बहुत बार इन्फॉर्म दी है, एक बार आप दोबारा से अगर बता देंगे कुछ पर्टिकुलर प्लेसेस ऐसे हैं जहाँ पर आप इंटीग्रेटेड पीएचडी भी कर सकते हैं।
यस मैम, जैसे कि अगर मैं बात करूँ कुछ स्पेसिफिक का, अगर स्पेसिफिकली फिजिक्स में ही अगर हम बात करें तो जैसे कि आईएससी बैंगलोर है मैम, आईआईटी कानपुर, आईआईटी बॉम्बे, कुछ आईआईटीज़ हैं जहाँ पे आप इंटीग्रेटेड पीएचडी के लिए भी अप्लाई कर सकते हो through the IIT JAM examination.
हम्म बिल्कुल।
सो अगर अब हम बात करें कि कब कब आपके जैसे फॉर्म आ चुके हैं, ऑलरेडी फॉर्म की फिलिंग हो चुकी है, इसमें करेक्शन विंडो कब ओपन होगी, कब आपका एग्जाम होगा, कब आपका रिजल्ट आएगा, तो ये सारी चीज़ें ऑलरेडी प्री डिक्लेयर्ड है।
तो यहाँ पर बेसिकली क्या होने वाला है, आपका जो फॉर्म रिलीज़ हुआ था वो फिफ्थ ऑफ सितंबर को हुआ था। I hope सबने फॉर्म फिल किया होगा। और अगर बाई चांस फॉर्म फिल करते हुए कुछ मिस्टेक आपसे बाई चांस हो गई है या कुछ डिटेल फिल करने में कुछ भी गड़बड़ हुई है तो करेक्शन विंडो आपकी ओपन होने वाली है सेकेंड वीक ऑफ नवंबर में, और जो कि फोर्थ वीक ऑफ नवंबर तक चलेगी। तो आप आराम से अपनी डिटेल्स को रिएक्टिफाई भी कर सकते हैं, क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। आफ्टर दैट आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ होने वाला है और एडमिट कार्ड आपका आ जाएगा एट्थ ऑफ जनवरी को। और एग्ज़ाम तो आप सबको ऑलरेडी बहुत अवेटेड है, तो उसकी डेट तो आपको ऑब्वियसली याद हो गई होगी, जो कि होने वाला है इलेवेंथ ऑफ फैब को।
और अगर हम बात करें कि आंसर की कब आएगी तो फोर्थ वीक ऑफ फैब में इसके आंसर की आ जाएगी। और अगर आपको कहीं भी लगता है कि कोई भी क्वेश्चन ऐसा है जिसके आंसर की गलत आई है, हमें इसको चैलेंज करना चाहिए, तो आपको वो भी फोर्थ वीक में ही करना होगा। ठीक है। सो अगर हम बात करें इसका रिजल्ट कब आता है, रिजल्ट इसका हमेशा की तरह फिक्स्ड है, 22 मार्च को इसका रिजल्ट आएगा। और अगर आगे हम बात करें स्कोर कार्ड कब दिखेगा आपको, स्कोर कार्ड कब आप साइट से डाउनलोड कर सकते हो, तो वो है इसका सेकेंड अप्रैल 2024।
एंड ऑल्सो आप देख भी सकते हैं कि प्रोसेस जो है बहुत फास्ट है, आपको बहुत लंबा वेट नहीं करना है रिजल्ट जानने के लिए कि भाई मेरा क्वालिफाई हो गया है या नहीं होना है। But also I would want to suggest कि आप साइड में जो बाकी के पैरेलल एग्जाम होते हैं नेशनल लेवल्स पे एमएससी के लिए, आप वो भी देते रहिए। ऐसा नहीं है कि कम्प्लीटली डिपेंडेंट होकर इसी पे बैठिए, बट आप साथ साथ में एग्जाम देते रहिए। बट ये भी प्रोसेस इक्वली फास्ट है जो आपको बहुत क्विक बता देगा कि आपका हुआ है या नहीं हुआ है।
यस मैम, इसमें एक बात और हम बहुत अच्छी बता सकते हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं एग्ज़ाम हमारा 11 फैब को हो जाएगा।
हम्म।
इसको एग्ज़ाम देते ही हमें आइडिया तो लग जाता है कि हमारा एग्ज़ाम कैसा गया है, राइट। इसके जस्ट वन मंथ बाद मैम इनका सीयूईटी पीजी का एग्ज़ाम होने वाला है, तो उस एग्ज़ाम को बिल्कुल नहीं भूलना है।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये नहीं सोचना कि भाई 22 मार्च को मेरा रिजल्ट आएगा उसके बाद हम कुछ सोचेंगे, तब तक आपका सीयूईटी पीजी का एग्ज़ाम जा चुका होगा। तो 11 फैब को IIT jam examination के बाद जस्ट आपको सीयूईटी पीजी अपना टारगेट बना के रखना है, ठीक है।
ऑल्सो प्रॉब्लम ये भी है ना, अगर आपको एक अलग सिलेबस को फॉलो करना है तब आप एक अलग पर्सपेक्टिव से सोचिए। सिंस फॉर फिजिक्स अगर मैं बात करूँ या इवन फॉर जनरल सब्जेक्ट्स की बात करूँ, सिलेबस बहुत ज़्यादा डिफर नहीं करता है। आपका IIT JAM का हो या सीयूईटी पीजी का हो, दोनों का सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है, तो आपको कोई एक्स्ट्रा एफर्ट लेने की ज़रूरत नहीं है, एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा पेन लेने की ज़रूरत नहीं है कि मेरे को अलग से सिलेबस पढ़ना है। जो चल रहा है वही फ्लो चलने दीजिए, बस एग्ज़ाम के बाद घोड़े बेच के सोना नहीं कि भाई अब सब खत्म हो गया है तो चलो अब हम अब, अब काम नहीं करेंगे। तो अपने एफर्ट को कंटिन्यू रखिए।
उसमें आप एक पॉइंट ये ऐड कर सकते हो कि जैसे अभी आपने IIT JAM की प्रिपरेशन की है, आपकी तैयारी तो ऑलमोस्ट डन होगी, बस आप ये कर सकते हो जितने भी सीयूईटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, आपके पास टाइम अवेलेबल होगा, तो उस ड्यूरेशन में आप उन पीवाईक्यूज को अटेम्प्ट करो ताकि आपको सीयूईटी का जो पैटर्न है, एग्जाम पैटर्न क्या होता है, उस पैटर्न का भी पता चल जाएगा और उस पैटर्न पे भी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है।
हम्म बिल्कुल मैम, बिल्कुल।
तो
चलिए मैम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। हम्म एग्ज़ाम पैटर्न की अगर बात करी जाए तो आपके पेपर में तीन सेक्शन आते हैं, as you all know, section A, B and C. Section A में से आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है थर्टी रहते हैं, जो मैक्सिमम मार्क्स हैं बेसिकली। उसमें से जो टेन क्वेश्चन है वो वन मार्क का रहता है और ट्वेंटी क्वेश्चन आपके टू मार्क्स के रहते हैं। और सेक्शन बी की और सी की बात करी जाए तो वहाँ पर टेन और ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बट इंपॉर्टेंटली जो एक बात आपको ध्यान रखनी है कि सेक्शन ए में आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होती है। अगर मैं बात करूँ वन मार्क के क्वेश्चन की तो आपके पास आता है वन थर्ड मार्क्स रिड्यूस होगा अगर आप गलत आंसर करते हैं। और अगर दो नंबर के क्वेश्चन की बात करी जाए, टू मार्क्स के क्वेश्चन की बात करी जाए, तो वहाँ पे आपकी टू थर्ड डिडक्शन भी होगी। But if you can see marks जो है ना, थर्टी मार्क्स, थर्टी क्वेश्चन यहाँ पर होने वाले हैं और मैक्सिमम मार्क्स भी यहीं पर डेडिकेटेड है, तो आप इसी, इसी कैटेगरी में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, इसी पार्ट में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं।
और अगर हम बात करें जैसे सेक्शन बी की एंड सेक्शन सी की, बस बी और सी का बेस्ट पार्ट ये है यहाँ कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और अगर हम बात करें सेक्शन बी की तो यहाँ पे जो एक क्वेश्चन आता है उसका जो मार्क है वो टू मार्क का है। और सेक्शन बी में बेसिकली आपको जो देखने को मिलते हैं वो है एमएसक्यू टाइप क्वेश्चंस। अब एमएसक्यू टाइप क्वेश्चन का सबसे बड़ा जो कंफ्यूजन रहता है ना मैम बच्चों में, वो ये होता है उनके माइंड में एक ये प्रोसेस चलता है एमएसक्यू है तो हमेशा मल्टीपल सेलेक्टिव ही होगा, बट यहाँ पे भी बच्चों को फिल्टर किया जाता है ऑन दिस बेसिस।
हम्म
बहुत बार एक दो क्वेश्चन तो ऐसा होता है मैम उसमें जिसमें मल्टीपल सेलेक्टिव डाल के बट उसमें ऑप्शन सिंगल एक ही सेलेक्ट करेक्ट होगा।
बिल्कुल। हाँ, तो पॉइंट इज बेसिकली ऐसा नहीं है कि हर क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस रखे, मतलब मल्टीपल सिलेक्टिव ऑप्शंस होंगे। ऐसा होगा कि आपके पास एक ऑप्शन भी हो सकता है and more than one options भी हो सकते हैं। So you need to watch carefully just by thinking ये पार्ट बी का क्वेश्चन है, there could be many options. आप ये अक्सर गलती कर जाएंगे बच्चे, तो आपको इस चीज़ का केयरफुली ध्यान रखना है कि आप गलती नहीं करें वहाँ पर। अगर एक आपको लग रहा है सही तो एक ही मार्क करिए, just on the basis of तुक्का के भाई ट्रायल ले लेते हैं, ये भी सही हो सकता है, आप वैसी गलती नहीं करिए इस केस
और अगर हम बात करें सेक्शन सी की तो सेक्शन सी में भी ट्वेंटी क्वेश्चंस होते हैं, वहाँ पे भी दो कैटेगरीज है। स्टार्टिंग के जो टेन क्वेश्चन होते हैं वो आपके वन मार्क के होते हैं और जो बाद के टेन क्वेश्चन होते हैं वो टू मार्क के होते हैं। और एनईटी में बच्चों आपको एक बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, अगर कोई भी क्वेश्चन में स्पेसिफाई किया है कि आपको answer up to two decimal place देना है तो वो आंसर आपका टू डेसिमल प्लेस में ही होना चाहिए।
बिल्कुल।
जैसे कि मैम एक एग्जांपल की बात कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल आपको कोई भी क्वेश्चन का आंसर आया है seven point three five nine, three point three five nine आया। अब इसमें आपसे पूछा गया है कि आपको टू डेसिमल प्लेस तक लिखना है और अगर आप थ्री पॉइंट थ्री फाइव नाइन लिख के आते हो तो आपका आंसर सही होते हुए भी गलत होगा, वो कंसिडर ही नहीं किया जाएगा।
हम्म
अगर आप उसको लिखते हो seven point three five then it will be the correct. तो इन छोटी छोटी बातों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है।
बिल्कुल।
और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसा कि इस दोनों ही सेक्शन में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये तो चलो एनईटी है, जब तक सॉल्व नहीं करोगे तब तक आंसर नहीं निकाल पाओगे, लेकिन section B is multiple selective, तो यहाँ पे आपको कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है क्योंकि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो अप, जितना आपको पता है एटलीस्ट अटेम्प्ट तो करो, सही होगा या गलत वो बात की बात है, पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपको इन दोनों सेक्शन में से ट्राई करना है, कोई भी क्वेश्चन आपका छूटे नहीं।
But also I would like to address, since section C जो है आपका थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, वहाँ पर न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं आपसे, तो कोशिश करिए पार्ट बी सक्सेसफुली अटेम्प्ट करने की। और पार्ट बी को भी अटेम्प्ट करते हुए आई वुड से कि आप ये दिमाग में नहीं रखिए कि भाई नेगेटिव मार्किंग नहीं होनी है तो ब्लाइंडली किसी को भी मत मार्क करिए। ध्यान ज़रूर रखिए, अपनी एक्यूरेसी को ध्यान में रखिए और स्पीड साथ साथ में मेंटेन करते हुए दोनों ही चीज़ें आपको बैलेंस आउट करनी है कि आप किस तरह से काम करेंगे इफेक्टिवली।
और जैसा कि मैम ने बोला सेक्शन सी में बिल्कुल जैसे इसमें ऑप्शन नहीं होता तो आपको पूरा जो एग्जैक्ट वैल्यू आ रही है वहाँ तक जाना होता है।
हम्म।
तो ट्राई करो, पहले आप सेक्शन ए को अटेम्प्ट करो, फिर section B and then section C आपको अटेम्प्ट करना है, क्योंकि ये थोड़ा टाइम टेकिंग भी है और इसमें कैलकुलेशन एरर भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो हमें एरर से बचना है, हमें अपने एरर को मिनिमाइज करना है। ठीक है।
सिंस पार्ट ए में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा है, जब आप उसे अटेम्प्ट करके फिनिश करेंगे आपको ऑलरेडी एक आइडिया लग चुका होगा कि मैंने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, कितने मुझे आते हैं, कितने सही हैं, कितने गलत हैं, आपको पता चल चुका होगा। तो आगे बढ़ते हुए उसी प्रोसेस को अपने माइंड को काम डाउन करिए और पार्ट बी को और सी को एनालाइज करते हुए काम करिए। आई वुड से जल्दबाजी के चक्कर में और सिर्फ नेगेटिव मार्किंग नहीं है सोचते हुए गलत क्वेश्चंस मत करिए।
ठीक, सो चलते मैम आगे। तो अगर हम टाइमिंग की बात करें तो भाई किस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम कब होगा, सुबह होगा कि शाम को होगा?
हम्म।
तो अगर हम बात करें केमिस्ट्री, जियोलॉजी एंड मैथमेटिक्स, तो इनका जो एग्ज़ाम होने वाला है वो मॉर्निंग में रहेगा। और अगर हम बात करें biotechnology, economics and the mathematical statistics and the physics,
वैसे मैम देखा जाए तो इट्स लाइक यूजुअली फिजिक्स का पेपर मॉर्निंग आवर्स में रहता है।
हाँ अभी तक हमेशा।
This is I have नोटिस्ड कि आफ्टरनून में पेपर हो रहा है फिजिक्स का। तो अगर आप अर्ली राइजर हो या फिर अपने आप को बॉडी क्लॉक को ऐसे सेटल करना शुरू कर दीजिए कि आपका इफेक्टिव और प्रोडक्टिव टाइम जो है वो आफ्टरनून का टाइम रहे, तो आज से ही काम करना थोड़ा शुरू कर दीजिए उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के हिसाब से कि आप उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में आफ्टरनून में बेटर परफॉर्म कर पाएँ, बेटर एफिशिएंसी दे पाएँ अपनी, उस तरह से अपनी बॉडी क्लॉक को सेटल कर लीजिए, अपने आसपास के काम को बैलेंस आउट करिए और अपने आप को मैनेज करिए।
ठीक है। सो अगर हम बात करें कि फोरनून में क्या टाइम रहेगा तो that will be the nine thirty to twelve thirty, और आफ्टरनून में जो पेपर होगा उसका जो टाइमिंग रहेगा वो होगा two thirty to five thirty.
हम्म।
Okay,
बिल्कुल।
सो मैम फाइनली जो इसका बच्चों को बहुत टाइम से इंतज़ार था उस स्ट्रेटजी के बारे में बात कर लेते हैं कि भाई इस एग्ज़ाम को, इस पैटर्न को फॉलो करने के लिए हमें क्या स्ट्रैटेजी फॉलो करनी चाहिए, कैसे हम उस एग्ज़ाम को बहुत ईजीली क्रैक कर सकते हैं एक अच्छी रैंक के साथ।
बिल्कुल मैम, बिल्कुल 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 बिल्कुल। शुरू करते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे सबसे इम्पॉर्टेंट और फर्स्ट प्लेस पे इसीलिए रखा गया है इस पॉइंट को कि अपने आप को डिसिप्लिन में रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल, अगर मैंने एक अपना टाइम टेबल सेट किया है, मैं आज फॉलो कर रही हूँ, कल नहीं फॉलो कर रही हूँ, उससे कुछ भी नहीं होने वाला, इफेक्टिवली कुछ नहीं होने वाला। तो अगर आप जो टाइम टेबल बनाते हैं, जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि आपका एग्ज़ाम आफ्टरनून में है, आप सोचिए कि एक दिन मैंने अपना क्लॉक सेटल कर लिया कि मैं आफ्टरनून में अच्छा काम कर रही हूँ, लेकिन अगले दिन आफ्टरनून में मुझे फिर से नींद आने लगी, ऐसा नहीं चलेगा, है ना। आपको डेली डेली प्रैक्टिस करना है, डिसिप्लिन में रखना बहुत इंपॉर्टेंट है एंड उसी हिसाब से आप टाइम मैनेज भी करेंगे कि मेरे को इस टाइम पे ये करना है, इस टाइम पे ये करना है, ताकि मैं आफ्टरनून का टाइम, आप हो सके तो ऐसी आदत डालिए कि आफ्टरनून में कोई प्रैक्टिस सेट अटेम्प्ट कर रहे हैं या फिर कोई मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर रहे हैं, उस पर्टिकुलर सेक्शन में आप अपने आप को उसी हैबिट में डालने की कोशिश करिए। इस तरह से टाइम मैनेज करिए कि बाकी टाइम में आप कुछ लर्न कर रहे हैं और इस टाइम पे अपनी आउटपुट दे रहे हैं।
तो वो बेटर रहेगा आपके लिए काम करने का तरीका अगर फॉलो करेगा। सी मैं टाइम टेबल की बात करूँ तो मैम अगर आप स्पेसिफिकली बात करें किसी के लिए भी एक टाइम टेबल सूट नहीं हो सकता।
मैम क्योंकि हर स्टूडेंट की एफिशिएंसी अलग होती है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अगर मैं बात करूँ, अब मैं दो घंटे में कर रही हूँ, आप किसी काम को एक घंटे में कर रहे हो, तो इट्स विल वेरी.
ऑब्वियसली
तो हम कभी किसी बच्चे को ये नहीं बोल सकते आपको छः घंटे सुबह पढ़ना है, शाम को चार घंटे पढ़ना है। ये हर स्टूडेंट के लिए बिल्कुल वेरी करता है कि
एंड ऑल्सो ये भी बात रहती है कि मतलब पैरेलली से सपोज जाते हुए आप हर कोई एक अलग एनवायरनमेंट में रहता है। ऐसा नहीं है कि हर किसी के लिए सिचुएशन सेम है, कोई कहीं पर रहता है, कोई कहीं पर रहता है, and environmental conditions are also different. तो आपको जो काम करने हैं हो सकता है दूसरे को वो काम नहीं करने हो, तो आप बस इतना काम कर सकते हैं। ओवरऑल 24 घंटे सभी के पास हैं, उस 24 घंटे में से आप अपने आप को पहचानते हैं कि मैं इफेक्टिवली ये काम इतने घंटे में कर सकता हूँ, तो आपको टाइम मैनेज बस उसी तरह से करना है अपना।
और ये चीज़ें मतलब ये नहीं है कि अगर आज आपने वीडियो देख ली, एक दिन के लिए बूस्टअप मिल गया और बस छोड़ दिया, नहीं भाई, ये काम आपको कंसिस्टेंटली करना है अप टू योर एग्जाम.
बिल्कुल मैम, एक ये वाली बात भी होती है, जैसे नॉर्मली आपने देखा होगा अक्सर घर पे इवन अगर आप कोई स्पिरिचुअल चीज़ें देखें या इवन आसपास में कुछ भी चीज़ें देखते हैं, एक दिन हम बहुत मोटिवेटेड फील करते हैं, एक दिन ऐसा लगता है नहीं भाई आज तो हम ना बहुत कर देंगे काम, आज ही सब काम खत्म हो जाएगा, आज ही पेपर का एग्जाम का रिजल्ट भी आ जाए फाइनली।
बिल्कुल।
पर ऐसा नहीं, एक डिसिप्लिन मेंटेन करना इज़ क्वाइट इंपॉर्टेंट. उसी मोटिवेशन के साथ अगले दिन उठिए और काम करिए, तो ये आपको मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है एक किसी भी एग्जाम के लिए, not specific to IIT JAM, her exam के लिए इंपॉर्टेंट है एक डिसिप्लिन को मेंटेन करना।
यस मैम. अच्छा मैम, सेक्रीफाइसेस बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों के लिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये हमने इस वजह से ऐड किया है ना, क्योंकि अगर आज के जनरेशन में अगर हम बात करें तो मैम क्या होता है, बच्चे पढ़ने बैठते हैं, चाहे हम फ़ोन से चाहे पढ़ रहे हैं, लैपटॉप से पढ़ रहे हैं, किसी से भी, बीच में या तो हम यूट्यूब शॉर्ट्स स्क्रॉल करने लग जाते हैं।
और एक तो इंस्टा रील्स का आजकल इतना फैशन चला है, मतलब इतनी टेम्पटिंग है ना वो रील्स की, मतलब आप एक स्क्रॉल करके, वो कहते हैं ना एक फेमस डायलॉग है कि मिठाई का डिब्बा खुल जाए तो एक खा के नहीं रह सकते आप, तो it's like Insta reels are मिठाई मिल रही है जैसे आपको एक चलते रहो।
हाँ, इतना सारा बहुत ज़्यादा। हाँ। बिल्कुल। हाँ, तो वो लगे रहते लगे रहते हम सोचते हैं पाँच मिनट का ब्रेक, वो आधे घंटा एक घंटे में कब कन्वर्ट हो जाता है हमें नहीं पता चलता, और अल्टीमेटली उस चीज़ से आपको कोई आउटपुट नहीं मिलने वाला है।
हम्म।
सिमिलरली मैम एक चीज़ और होती है जो स्टूडेंट स्पेशली घर रहते हैं कि भाई मान लो आप पढ़ने बैठे हो, घर पे कभी किसी ने कोई टॉक दिया ये काम कर दो, या किसी फ्रेंड का कॉल आ गया चलो यहाँ चलते हैं घूमने, तो आपको बच्चों देखो अब थ्री मंथ्स रह गए हैं, डेडिकेटली स्टडी करनी होगी। ऐसा नहीं हो सकता कि आप आधे घंटे पढ़ रहे हो, एक घंटा फन कर रहे हो, नहीं, आपको कुछ चीज़ों का सेक्रीफाइस करना होगा। और ये बेसिकली बात की जाए ना तो ये वो चीज़ें हैं जो आपको टेम्प्ररी खुशी दे रही है और उनका अल्टीमेटली कोई आपको आउटपुट नहीं मिलने वाला। ठीक है।
देखो एक बात और भी है, देयर इज़ अ रीज़न इनको टेम्पटिंग कहा है, टेम्पटिंग और ट्रैपिंग कहा है। मतलब ये आपको कुछ बेनिफिट नहीं देखने वाली, आपको जस्ट स्पॉइल करेंगे, अच्छा उसने ऐसा किया मुझे भी ऐसा करना चाहिए, मुझे वो तो बाहर क्रिकेट खेलने गया तो मुझे भी ऐसा करना चाहिए, ये सब फालतू की बातें हैं।
हम्म।
अभी आपको प्रायोरिटाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके लिए टॉप प्रायोरिटी पे क्या चीज़ आती है। सपोज अगर मेरे को अगले साल IIT JAM क्रैक करना होता तो मैं अकॉर्डिंगली टाइम मैनेज करती, मैं साथ में पैरेलली और चीज़ें भी कर रही होती, बट अभी आपके पास टाइम बहुत लिमिटेड है तो आपको उसी हिसाब से प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा अपने आप को। और सेक्रीफाइसेस भी एक्चुअली सेक्रीफाइसेस नहीं है, बस हमें लग रहा है कि अरे हम फ़ोन नहीं चलाएंगे तो क्या होगा, या वो नहीं चलाएंगे तो क्या होगा।
हाँ, वो कुछ दिन लगता है कि भाई मैम ने बोल दिया था फ़ोन नहीं चलाना, अब हम फ़ोन नहीं चलाएंगे।
बिल्कुल। <laughs>
वो इसका अभी आपको इसलिए मतलब बताया जा रहा है क्योंकि बहुत बार ये होता है कुछ चीज़ें हमें पता होती हैं पर फिर भी हम उसको इम्प्लीमेंट नहीं करते, लेकिन किसी से सुनते हैं तो ये लगता है कि अगर कोई कह रहा है तो कुछ उसकी इंपॉर्टेंस है।
बिल्कुल। हम्म।
जस्ट वो चीज़ है कि आप अगर इन चीज़ों को अवॉइड करोगे तो आप अपना टाइम सेव कर रहे हो अल्टीमेटली, और उस टाइम को आप ऐसी जगह दो जिससे आपको एक दो महीने बाद बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे होंगे, और खुद आप अपना अगर रिजल्ट देखोगे तो जो अल्टीमेटली खुशी आपको होगी वो इन सेक्रीफाइसेस से नहीं मिलने वाली।
<laughs> चलिए मैम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है प्लान एंड इफेक्टिव रीडिंग। अब बहुत सारे बच्चों के, इनफैक्ट मेरे लिए भी बात करूँ तो मेरे भी कुछ स्पेसिफिक फेवरेट टॉपिक्स होते हैं जिनमें मेरे को बहुत अच्छा लगता है, और स्पेशली वो वो टॉपिक्स होते हैं जो आपको ऑलरेडी आ रहे होते हैं, जो मुझे आता है मुझे वही अच्छा लगता है। नया सीखने में मेहनत करनी पड़ेगी ना, वो अच्छा लगना ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। तो जो अच्छा लगता है उस पर और, और ज़्यादा और मज़ा आ रहा है पढ़ने में। मैम आज तो टॉपिक के इतनी डेप्थ में चले गए कि हमने ना एमएससी लेवल का पढ़ डाला, या नेट में आने वाला एक पेपर मेरा क्वेश्चन वो सॉल्व हो गया। उतना नहीं पढ़ना है अभी। Since you have limited time explore करिए, नो डाउट एक्सप्लोर करिए, आप एक्सप्लोर करने के लिए ही हैं, बट अभी नहीं। अभी के लिए आपको अपने आप को प्लान करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इफेक्टिव रीडिंग कर रहे हैं। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आई हैव रियलाइज कि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना, मतलब जो टॉपिक नहीं आ रहा है उस पर ध्यान देने की बजाय एक टॉपिक मुझे आता है, इसकी ना मेरे को अच्छी लग रही है, हिस्ट्री पढ़ना बहुत अच्छी लग रही है, ऐसे हो गया मैम वैसे हो गया, तो बच्चे उसी में लगे रहते हैं बस।
कि कैसे हुआ था। हाँ बिल्कुल। और तो और मैम जैसे कभी-कभी क्या होता है, मान लो आपको एक टॉपिक समझ आ गया, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाता है ना, तो उसके बाद क्या करते हैं, अरे भाई इस बुक के क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेता हूँ, अब तो मैं इस बुक से भी कर लेता हूँ। तो उससे ये होता है कि आपको एक टॉपिक पे जो लिमिटेड टाइम देना चाहिए उसके बजाय हम तीन चार दिन तक सुबह शाम एक ही टॉपिक में लगे हुए हैं।
हम्म। इवन मैंने क्लास में नोटिस किया है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं कोई टॉपिक करवा रही हूँ, उस पर बच्चों को अच्छे से समझ आ गया, उस पर क्वेश्चन करना शुरू किया, एक क्वेश्चन हुआ, दो क्वेश्चन हुआ, तीन क्वेश्चन हुए, जब उनको लगता है सब हो गया, आज मैम और करवाओ मज़ा आ रहा है, और करवाओ मज़ा आ रहा है।
हाँ,
मज़े के हिसाब से नहीं काम करना है, इट्स बिकॉज कि आप अगर उसमें मास्टरी हो चुकी है तो ठीक है ना, अगले टॉपिक पे आगे बढ़िए, आगे काम करिए। इसको इफेक्टिव रीडिंग कहते हैं और प्लान रीडिंग कहते हैं।
और वो बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप किसी एग्ज़ाम को टारगेट कर रहे हो।
हम्म।
अगर फॉर एग्जांपल ये आपका कोई स्कूल कॉलेज का एग्ज़ाम होता है तो तब आप कितने भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, बट यहाँ आपके पास लिमिटेड टाइम है, आपको अदर टॉपिक्स को भी फोकस करना है। ऐसा नहीं है कि अगर आपने एक टॉपिक पे पचास क्वेश्चन सॉल्व कर लिए तो उससे आपका एग्ज़ाम क्रैक हो जाएगा, नहीं, उस टॉपिक से क्वेश्चन तो फिर पेपर में एक या दो ही आएंगे ना, टॉपिक्स तो आपको बाकी भी कवर करने होंगे।
हम्म।
सो, इसलिए इफेक्टिव रीडिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अकॉर्डिंग टू एग्जाम्स।
बिल्कुल मैम, बिल्कुल।
हम्म तो रिवीजन, पी वाई क्यूज और मॉक टेस्ट, इनकी इंपॉर्टेंस तो पता ही नहीं कितनी बार मेंशन की जा चुकी है, बट अगेन ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए कंसीडर करना पड़ा आप सबके लिए। देखो, जब टाइम बहुत ज़्यादा होता है तब हम नया सीखने के लिए रेडी होते हैं, चाहे मैं इस इस रेफरेंस की बात करूँ, चाहे मैं इस रेफरेंस की बात करूँ, इस रेफरेंस की बात करूँ, हर चीज़ में at the end I would suggest नया एक्सप्लोर करने के लिए या फन करने के लिए पूरी लाइफ है, पूरी लाइफ है। ये तीन महीने जो भी आपको बेस्ट आता है, जो भी आपको बेस्ट आता है उसका रिवीजन करिए, उसके बेसिस पे पी वाई क्यूज अटेम्प्ट करिए, मॉक टेस्ट दीजिए। अच्छा देखो, अगर आपको नया कुछ सीखना भी है तो लिमिट डिसाइड करिए कि मुझे इतने टाइम पीरियड में ही वो नया टॉपिक करना है, उसके बाद आप रिवीजन प्रोसेस पे आइए, रिवीजन करिए, फिर वो करिए। अगर आप ये डिसाइड कर पाएंगे कि मुझे इतना टाइम ही नए टॉपिक में देना है तो आप बहुत अच्छे से रिवीजन कर पाएंगे। और मैं अक्सर सुनती हूँ ये वाली बात कि मैम रिवीजन का टाइम नहीं मिलता। मिलेगा अगर आप प्रायोरिटाइज करेंगे तो। अगर नहीं प्रायोरिटाइज करेंगे, अगर सोचेंगे नहीं फिर नहीं मेरे को तो इस टाइम पे सोना था, या इस टाइम पे मुझे फ़ोन चलाना था, या मुझे इस टाइम पे तो नया टॉपिक पढ़ना था, वो ख़त्म नहीं हुआ तो मैं दूसरा कैसे शुरू करूँ, अगर इस तरह से सोचेंगे तो कभी टाइम नहीं मिलेगा। डेडिकेटली टाइम निकालना पड़ेगा उसके लिए।
और मैम रिवीजन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, मतलब चाहे आप कितने भी, जैसे अभी बोला ना हमने इफेक्टिव रीडिंग, अगर आपने पढ़ भी लिया और रिवीजन नहीं किया है ना, एग्जाम के टाइम पे आपके साथ बहुत ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट होगा इस सेंस में कि क्वेश्चन पढ़ के ही लगेगा आता तो है बट सॉल्व नहीं कर पा रही।
हम्म हम्म
क्यों? क्योंकि उस टाइम पे आपको एक, तुरंत एग्जैक्ट फॉर्मूला याद नहीं आएगा। तो वो चीज़ें कब होती हैं? जब आप अच्छे से रिवाइज करते हो, आपने अच्छे से प्रैक्टिस की होती है। तो रिवीजन का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है आप किसी भी एग्जाम को एक अच्छी रैंक से अगर क्रैक करना चाहते हो तो। और ऐसा नहीं है कि आपने एक सब्जेक्ट को एक बार रिवाइज कर लिया, चलो हमने आज रिवाइज कर लिया अब हम पेपर में देखेंगे, नहीं, आपको कॉन्टिन्यूसली बेसिस पे कुछ कुछ इंटरवल पे आपको उसको रिवाइज करना होगा। और रिवीजन के टाइम आपको एक बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, केवल नोटबुक खोल के ऐसे रिवाइज नहीं करना, पेन भी साथ साथ चलाना है। रिवीजन में मैम बच्चे बहुत ज़्यादा ये देखते हैं, मुझे क्लास में भी देखने को मिलता है जैसा वो बताते हैं अपनी बातें कि मैम रिवाइज कैसे करें। तो रिवीजन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि जब रिवाइज कर रहे हो तो आपका पेन चलना चाहिए, क्योंकि जितना लिखोगे उतना आपके माइंड में रिटेन होंगी चीज़ें। तो इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है आपको।
देखो हम्म ऑल्सो एक बात और है, देखो रिवीजन में खाली रिवीजन नहीं लिखा है, there are two things also, P Y Qs and mock test. आप अगर कोई मॉक टेस्ट देते हैं, सपोज आपने हंड्रेड क्वेश्चन थे उसके अंदर, किसी भी मॉक टेस्ट में आई अज्यूम हंड्रेड है, फिफ्टी है, जितने भी क्वेश्चन है, उसके अगर हाफ ऑफ द क्वेश्चन भी अटेम्प्ट किए तो आपने हाफ ऑफ द कॉन्सेप्ट भी रिवाइज किए पैरेलली, तो आपको पता चला कि मैं कहाँ पर लैक कर रहा हूँ या कहाँ पर मुझे रिवीजन की ज़रूरत है। आप ऑटोमेटिकली देख पाएंगे। अगर आपने आई वुड से किसी भी चीज़ का टाइम मत सेटल करिए, एक प्रैक्टिस सेशन का टाइम ज़रूर सेटल करिए अपने टाइम टेबल में। एक टाइम ऐसा निकालिए, सपोज स्पेशली जो आपका एग्ज़ाम का टाइम है वही टाइम डिसाइड करिए कि आपको इस टाइम पे सिर्फ टेस्ट देना है, और डेली टेस्ट देंगे या दो वीक दो दिन में दे रहे हैं, तीन दिन में दे रहे हैं, आप फ्रिक्वेंसी सेटल कर सकते हैं अपने हिसाब से।
टेस्ट दीजिए एंड आई आप खुद रियलाइज़ करेंगे कि आपको पता चलेगा कि भाई इस टॉपिक का क्वेश्चन नहीं हुआ, मुझे तो यहाँ रिवीजन करनी है। आपको जो आता है उसी का रिवीजन करने का कोई पॉइंट नहीं है ना। अब सपोज मैं आपको बोलूँ एबीसी रिवाइज करो, एबीसी आपको आती है, आती है ऑलरेडी। जो नया है, जो रिटेन नहीं कर पाया है दिमाग, जिसका कॉन्सेप्ट अप्लाई नहीं हो रहा है, काम उस पर करना है।
तो अल्टीमेटली अगर बात करें तो मैम ने बहुत सही बात बोली है, अगर आप कोई भी टेस्ट देते हो तो उसका एनालिसिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
कहाँ कहाँ आप लैक कर रहे हो उन फॉर्मूलाज को अलग से लिखो ताकि उसको आप फिर थोड़ा अच्छे से रिवाइज करो, टाइमली रिवाइज करो, तो वो वाली सारी चीज़ें हैं। और एक बात है पी वाई क्यूज़। मैम बहुत बार बच्चे क्या करते हैं, स्पेशली जो सेल्फ स्टडी करते हैं, कि भाई अपन ने पढ़ लिया है टॉपिक लेकिन हमने पी वाई क्यूज़ नहीं देखे, तो उससे उनको ये आइडिया नहीं होता कि पेपर में क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं। तो पी वाई क्यूज़ का एक सबसे बड़ा रोल यही होता है, आपको ये आइडिया लग जाता है कि इस टॉपिक से पर्टिकुलरली किस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है। और पी वाई क्यूज़ में ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप IIT JAM के पी वाई क्यू ही सोल्व करो, आप IIT JAM के सोल्व करो। इसके बाद आप अगर कर सकते हो, जैसे बहुत सारा सिलेबस मैम सेम होता है गेट का भी, तो आप वो गेट के पी वाई क्यूज़ को सॉल्व करो, आप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के पेपर को सॉल्व करो।
बिल्कुल बिल्कुल।
वहाँ से क्या होगा, अल्टीमेटली सिलेबस तो हर एग्जाम में सेम होता है ना, आपको टॉपिक के कॉरस्पॉन्डिंग बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे। और अगर हम बात करें, कभी भी कोई ऐसे अलग सा क्वेश्चन नहीं आता नए पेपर में भी, हमेशा जो आप लोगों ने पढ़ा है, जो अब तक क्वेश्चंस आए हैं, उसी के सराउंडिंग न्यू क्वेश्चंस भी घूमते हैं। तो पी वाई क्यूज करने का मेन बेनिफिट ये होता है। और ऐसा नहीं है पी वाई क्यू सॉल्व करने के नाम पे आप उनके आंसर्स को क्रैम करने लग जाओ कि भाई है ना नेक्स्ट ईयर क्या पता कोई क्वेश्चन रिपीट हो जाए, तो ऐसा भी नहीं होता।
हम्म।
जस्ट आपको कंसेप्ट देखना है कि इस कंसेप्ट से इस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है तो हमें इसको किस तरीके से डील करना है, ये चीज़ें होती हैं बेसिकली।
देखो एग्जैक्टली बात ये है कि सपोज आपको कुछ परफॉर्म करना है, आपने रियलाइज भी अब किया होगा नॉर्मली लाइफ में, आप किसी भी जॉब पे जाते हो, इवन एथलीट्स की बात करें, सोल्जर्स की बात करें, एक ट्रेनिंग पीरियड होता है। वो ट्रेनिंग पीरियड पता है क्या कहता है, आपको एक सिचुएशन में रख के कैसे परफॉर्म करना है वो सिखाता है। तो पी वाई क्यूज और मॉक टेस्ट आपको वही सिखा रहे हैं कि फाइनल एग्जाम के टाइम पे आप पैनिक नहीं करें। मैं तो ऐसी सिचुएशन बहुत बार फेस कर चुका हूँ। आप खुद रियलाइज़ करेंगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा, पेपर हो गया, एक नॉर्मल प्रैक्टिस सेट ही तो है नया, हो गया और ख़त्म भी हो गया। चलिए आगे बढ़े मैम।
बिल्कुल मैम। सो, बात कर लेते हैं हेल्थ के बारे में। देखो इतना सब हुआ और अगर आप लोग अपनी हेल्थ का ध्यान नहीं रखोगे तो लास्ट मोमेंट पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो हर बच्चे को अपनी हेल्थ का भी साथ साथ ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि पूरी पूरी रात आप पढ़ रहे हो फिर आपको कभी माइग्रेन का इशू हो सकता है, हेडेक होगा, इन सब चीज़ों से हमें अवॉइड होना है। और दूसरी बात अगर मैं बात करूं, हमें कोई भी ऐसा फूड इनटेक नहीं करना जिससे आपकी हेल्थ हैम्पर हो, फिर उससे क्या होगा, अल्टीमेटली आपकी स्टडी हैम्पर होगी। तो हमें अपनी हेल्थ को भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। मैम एक दिन की बात बताती हूँ, मुझे मैम क्लास में बच्चे बोलते हैं कि मैम अगर हम रात को केवल दो तीन घंटे सोएंगे तो हमारी तैयारी अच्छी हो जाएगी क्या?
बिल्कुल भी नहीं। देखो,
मतलब ये पॉइंट ही नहीं है कि आप दो तीन घंटे सो, नींद भी पूरा करना बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है।
हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात बताती हूँ आपको। सपोज मैम ने आज बोला कि भाई आज ना फ़ोन नहीं चलाना, अब से आप फ़ोन नहीं चलाएंगे, फ़ोन पे जो डेडिकेटली टाइम देते हैं वो नहीं देंगे। अब किसी को लगा भाई मैंने ना आज की टू डू लिस्ट जो बनाई थी वो मेरी सक्सेसफुली कंप्लीट हो गई है, रात में दस ग्यारह बजे जब आप बेड पे सोने के लिए लेटे, मैंने आज का काम पूरा कर लिया है, बहुत मज़े में आके फ़ोन चला रहे हैं ऐसे ऐसे करके। नहीं भाई, सोने का टाइम भी डिसाइड करिए। ऐसा नहीं है कि भाई अब तो मेरा काम तो हो गया ना, अब मैं बाकी टाइम में जो मर्जी करूँ, ऐसा नहीं है। आप अपनी हेल्थ को प्रायोरिटाइज भी करिए। इन सब चीज़ों के ऊपर आता है ये वाला पॉइंट हेल्थ, तभी आप ये सब काम कर पाएंगे। अदरवाइज किसी भी काम का कोई मतलब नहीं है, किसी सक्सेस का कोई मतलब नहीं है, किसी भी अचीवमेंट का कोई मतलब नहीं है अगर आप अपनी हेल्थ को डिग्रेड कर रहे हैं तो। चलिए मैम,
तो इन सब बातों का मतलब ये है, अगर आप नट शेल में अगर देखो तो ये ही सारी बातें हैं जो आप ड्यूरिंग द अपनी प्रिपरेशन जर्नी देखने वाले हो। और अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हो ना, इन कुछ पॉइंट्स का जो आज बताए गए हैं, तो इफेक्टिवली आपको जो रिजल्ट है आपके फैब वाले एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे।
चलिए अब सिलेबस की थोड़ा सा बात कर ली जाए आपकी स्पेसिफिकली फिजिक्स के कौन एस्पिरेंट्स के लिए जो बात करने वाले हैं हम लोग। आपके जो पेपर में क्वेश्चंस आने वाले हैं, पूरा का पूरा सिलेबस आपका डिवाइडेड है सेवन डिफरेंट यूनिट्स में। अगर मोटा मोटा बात करी जाए तो आपके पास मैकेनिक्स है, मॉडर्न फिजिक्स है, solid state physics and electronic devices है, then we have electricity and magnetism, wave oscillation optics का भी टॉपिक है, kinetic theory of gases and thermodynamics है आपके पास, एंड मैथमेटिकल मेथड्स भी है। आप देख सकते हैं बोर्ड पे ऑलरेडी एक फ्लो चार्ट के साथ, एक डायग्राम के साथ कि आपको परसेंटेज भी दी गई है मार्क्स में, किस पर्टिकुलर टॉपिक से कितने वेटेज के क्वेश्चन आते हैं।
So on an average this is the weightage. थोड़ा बहुत ये होता है कि प्लस माइनस हो सकता है, कभी एक साल में भाई मॉडर्न फिजिक्स बहुत ज़्यादा आ गई, मतलब एक दो नंबर ज़्यादा हो गए उसके, या हो सकता है किसी ईयर में मैम थर्मोडायनेमिक्स ज़्यादा आ गई, तो ये थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन चलता है।
यस, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बेसिकली एवरेज आउट बिहेवियर है।
बट हाँ, यस।
अगर आप P Y Qs ten year analysis जो आपको कहते हैं ना बार बार पी वाई क्यूज अटेम्प्ट करिए, तो ये पी वाई क्यूज अटेम्प्शन या उनका एनालिसिस का ही रिजल्ट है जो आपको बोर्ड पे दिख रहा है कि किस सब्जेक्ट से कितने वेटेज का क्वेश्चन आने वाला है। हम ये भी बात करेंगे कि आपको किस पर्टिकुलर यूनिट से किस टॉपिक पर ज़्यादा ध्यान देना है और कौन से टॉपिक आप लीव आउट अगर करना चाहते हैं तो आप लीव आउट भी कर सकते हैं। बट फॉर नाउ एक बात समझिए कि सात यूनिट हैं सिर्फ। अगर आप मोटा मोटा बात करें तो एक बीएससी में एक सेमेस्टर में भी आप चार पेपर तो इन जनरल पढ़ते हैं, सिलेबस काफ़ी ज़्यादा पढ़ते हैं, प्रैक्टिकल एग्जाम्स भी देते हैं, साथ में बहुत सारी चीज़ें करते हैं। देखा जाए तो बहुत आराम से आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। और मोटा मोटा बात करी जाए तो इतना कुछ टफ भी नहीं है। अगर आप एक टाइम टेबल सेट करें, अपने आप के माइंड को डिसाइड करें कि मुझे ये करना ही है, तो कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं है आपके लिए।
सो मैम एक बार थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि जैसे अब थ्री मंथ्स बाकी हैं तो कौन कौन से टॉपिक हर यूनिट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो किसी भी बच्चे को एट एनी कॉस्ट लीव नहीं करना है।
बिल्कुल। एक्चुअली में मैम बच्चों को सबसे ज़्यादा वेट ही इस पर्टिकुलर सेक्शन का है।
हाँ। <laughs> अभी हाँ।
मैम ठीक है, हमने टाइम मैनेजमेंट कर लिया, बट उस टाइम मैनेज करने में हमें क्या क्या पढ़ना है वो तो पता चले इम्पॉर्टेंटली।
पढ़ना क्या है ये तो बताओ। हाँ। सो, चलो बात करते हैं वन बाय वन। सो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम सॉलिड स्टेट फिजिक्स की। सो, इसमें अगर मैं बात करूँ क्रिस्टल स्ट्रक्चर, तो क्रिस्टल स्ट्रक्चर देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो क्रिस्टल्स होते हैं जैसे कि F C C structure, B C C structure, N A C L structure, इन सभी स्ट्रक्चर्स के बारे में आपको पढ़ना है कि उसमें फर्स्ट नियरेस्ट नेबर क्या होता है, सेकेंड नियरेस्ट नेबर क्या होता है। ठीक है, अगर मैं नेक्स्ट टॉपिक की बात करूँ तो इसका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है एक्सरे डिफ्रैक्शन। और जो फिजिक्स का स्टूडेंट है बहुत अच्छे से जानता है एक्सरे डिफ्रैक्शन में कोई बहुत बड़ी थ्योरी नहीं है, कोई बहुत बड़ा डेरिवेशन नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। एंड स्पेशली मैम जो टॉपिक आप डेली लाइफ से रिलेट कर पाते हैं ना, उन्हें तो समझने में चुटकी भी नहीं बजानी होती।
हाँ। हाँ बिल्कुल।
जैसे मैं सॉलिड की बात करूं, आपको ऐसे समझ में आता है कि भाई मैं नमक खा रहा हूँ, उसकी स्ट्रक्चर क्या है।
हाँ।
आप खुद क्यूरियस हो, खुद जानने के लिए कि हाँ भाई मेरे को पता होना चाहिए कि उसके अंदर क्या हो रहा है। तो ये सब चीज़ें तो आपको ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट घुल जाती है अंदर। जैसे पानी में नमक घुलता है ना, ऐसे ही ये जो जनरल लाइफ के टॉपिक्स हैं वो भी ऐसे ही घुल जाते हैं अंदर।
और मैम बेस्ट पार्ट ये है इस पार्ट का कि यहाँ से कोई ऐसे बहुत मॉडिफाइड क्वेश्चन नहीं आता, मतलब डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन आता है।
बिल्कुल बिल्कुल, इम्पॉर्टेंटली इम्पॉर्टेंटली यही सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है।
हाँ तो ये वाले बात है। और एक टॉपिक आता है आपका सेमीकंडक्टर मैम, जिससे बच्चों को डर भी लगता है और ये टॉपिक इलेक्ट्रॉनिक्स में भी आता है और सॉलिड में भी आता है।
तो एक्चुअली बच्चों को कन्फ्यूजन अक्सर यही रहते हैं कि इसको पढ़ा किस पर्सपेक्टिव से जाए, आप किस पर्सपेक्टिव से देखना था, इसे हम सॉलिड समझ के पढ़े या फिर एप्लीकेशन पॉइंट ऑफ से समझे।
हाँ।
चलिए एक बात और क्लेरिफाई कर देते हैं यहाँ पर, सेमीकंडक्टर्स के लिए इट्स अ मटेरियल तो सॉलिड समझ के पढ़िए, उसकी एप्लीकेशन पढ़ना चाहते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़िए। आपको जहाँ भी एप्लीकेशन समझ आएगी वो इलेक्ट्रॉनिक्स का पार्ट आ जाएगा। जहाँ पर भी आप उसके बेसिक अंदर के स्ट्रक्चर जानना चाहेंगे वहाँ पर आपका सेमीकंडक्टर सॉलिड के अंदर चला जाएगा। तो बस इतना ही डिफरेंस है। और कंफ्यूजन के चक्कर में मुझे ऐसा लगता है बहुत सारे बच्चे सवाल ही छोड़ देते हैं इसी के, मैम चलो सेमीकंडक्टर तो छोड़ ही देते हैं कि इसका क्या करना है।
पर अभी देखो बच्चों, आपको पेपर क्रैक करना है, पेपर में ना हमें एप्लीकेशन ना हमें ये देखना है कि सॉलिड का है इलेक्ट्रॉनिक्स का है। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन मैम हर पेपर में आता है और इससे जो क्वेश्चन आता है ना अक्सर वो ग्राफिकल क्वेश्चन आते हैं, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि पी टाइप सेमीकंडक्टर में आपकी फर्मी लेवल कहाँ आएगी, एन टाइप सेमीकंडक्टर में कहाँ आएगी, इस टाइप के क्वेश्चंस इससे बहुत ज़्यादा बनते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ।
तो इन तो तीनों टॉपिक की अगर मैं बात करूँ तो इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप सॉलिड पढ़ते हो तो ये तीनों टॉपिक आपको पढ़ने होंगे, ठीक है।
हम्म नेक्स्ट बात कर लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की कि इलेक्ट्रॉनिक्स में से कौन कौन सा पोर्शन आने वाला है। एज I said कि सेमीकंडक्टर एप्लीकेशन जहाँ पढ़नी है, सेमीकंडक्टर रिलेटेड डिवाइसेस जहाँ पढ़नी है, वो सारा का सारा इलेक्ट्रॉनिक्स का पोर्शन है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर मैं मेजरली कैटेगराइज कर दूँ इलेक्ट्रॉनिक्स को, चार पांच टॉपिक हैं पूरे इलेक्ट्रॉनिक्स में। नाम मोटा मोटा लिख दूँ तो पीएन जंक्शन बेस्ड एप्लीकेशन है, ट्रांजिस्टर बेस्ड एप्लीकेशन है, ओपैम्प बेस्ड एप्लीकेशन और डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स में कुछ भी नहीं है और हर पेपर में इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स एक ऐसी शॉर्ट शॉर्ट चीज़ है आपके पास कि आप एक टॉपिक करिए क्वेश्चन पक्का, एक टॉपिक करिए क्वेश्चन पक्का, ठीक है। बट ऐसा भी नहीं है, आगे के क्वेश्चन टॉपिक दिखाना मैम, ठीक है। अगला टॉपिक है बीजेटी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बीजेटी करना चाहूँ और मुझे डायोड नहीं पता हो तो कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। बीजेटी मतलब दो डायोड का कॉम्बिनेशन समझना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं होगा कि आप पीएन जंक्शन को नहीं जानते हैं पर मैं चाहती हूँ ओपैम्प का क्वेश्चन अटेम्प्ट करूँ, ऐसा नहीं पॉसिबल है ना। अगर आप इंडिपेंडेंट होके अगर ओपैम्प का क्वेश्चन पूछा जाए, ओपैम्प में ना आपने फीडबैक में लगा दिया, डायोड लगा दिया, अरे मैम डायोड तो आता नहीं कैसे बिहेव करना चाहिए, बट ओपैम्प का क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, ऐसा नहीं हो सकता है ना। और लॉजिक गेट्स और Boolean algebra I would highly suggest, जिसको इलेक्ट्रॉनिक्स से बिल्कुल प्यार नहीं है, बिल्कुल दुश्मनी है ना कि नहीं भाई मेरे को तो करना ही नहीं है, ये इतनी गंदी चीज़ है, उसके लिए भी मैं कहूँगी लॉजिक गेट्स और बुलियन अलजेब्रा मत छोड़िए। एक तो सबसे जल्दी रिवाइज होता है, सबसे कम टाइम में और बहुत एफिशिएंटली, उसके गलत होने के चांसेस बहुत कम है। जैसे फॉर एग्जांपल बिल्कुल क्वेश्चन भी शॉर्ट शॉर्ट है, आने वाला है, एंड ऑल्सो गलती के चांसेस भी बहुत कम है।
और क्वेश्चन भी बहुत पक्का मैम इसका।
तो अगर यहाँ से मैं इलेक्ट्रॉनिक्स से आपको कहूँ कि मेरे को सिर्फ एक ही टॉपिक बता दो मैम, मुझे एक ही टॉपिक करना है, तो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स करिए, उसके उसके पास जाइए।
चलो आगे बात करते हैं अब हम हमारी इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म के बारे में कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन कौन से हैं।
अगला कौन सा है मैम?
तो सबसे पहले टॉपिक की अगर मैं बात करूँ तो गॉस लॉ है, जो कि आप अपनी ट्वेल्थ क्लास में भी पढ़ चुके होते हो, ठीक है। तो गॉस लॉ से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, इसके जो एप्लीकेशन पार्ट होते हैं डिफरेंट डिफरेंट, वो हर पार्ट आपको इसमें पढ़ना है। नेक्स्ट अगर मैं टॉपिक की बात करूँ तो that is your electrostatic potential, ठीक है। और अगर हम नेक्स्ट बात करें डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल, डाइइलेक्ट्रिक में बेसिकली आपका कैपेसिटर भी इंक्लूडेड है, ठीक है। सो कैपेसिटर आपको ज़रूर पढ़ना है। और अगर हम बात करें डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल की और कैपेसिटर, दोनों ही टॉपिक एक दूसरे से कनेक्टेड है, ठीक है। तो आपको दोनों ही टॉपिक को पढ़ना है, ओके। और अगर हम नेक्स्ट बात करें तो that is your Lorentz force and the next is Ampere's law, और एम्पियर्स लॉ की जो एप्लीकेशंस है वो भी आप लोगों को पढ़नी है। Next is the electrodynamic electromotive force, ठीक है। और अगर हम बात करें the most important topic is Maxwell equations and the boundary conditions. ये बाउंड्री कंडीशंस कौन सी है? बेसिकली जो आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में बाउंड्री कंडीशंस पढ़ते हो उनके बारे में बात हो रही है। यहाँ पे इसका मतलब एक ऐसा क्वेश्चन है जो फिक्स है कि पैरेलल कंपोनेंट का क्या होगा, परपेंडिकुलर कंपोनेंट का क्या होगा, इन सब के ऊपर यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। और अगर हम नेक्स्ट बात करें तो that is your Poynting vector. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म में हंड्रेड परसेंट पढ़ने ही पढ़ने हैं, ठीक है। चलो अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट है हमारा ऑसिलेशन वेव्स एंड ऑप्टिक्स।
हम्म बिल्कुल।
तो सबसे पहले ऑप्टिक्स के टॉपिक की बात कर लेते हैं। अच्छा, मैं एक बात स्पेसिफिकली आपको बता दूं, देयर इज़ नो पॉइंट मैं हर टॉपिक रीड आउट करूं और उसके बारे में बताऊं आपको। आपको सिलेबस फुली पता है, आपको सिलेबस फुली पता है। यहाँ पर मैंने सिर्फ वही टॉपिक मेंशन किए हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट, जिन पॉइंट्स को, जिन टॉपिक्स को आप कंसीडर ही नहीं कर सकते कि आप छोड़ दें। ये पॉइंट्स सारे के सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जिनसे क्वेश्चन शॉर्ट शॉर्ट पूछे जाने वाला है और कोई रिस्क नहीं ले सकता इस बात पे कि आप इनमें से कोई भी टॉपिक छोड़ दें। आप पूरी यूनिट तो छोड़ने की बात छोड़िए, आई वुड हाईली सजेस्ट कि पूरे के पूरे टॉपिक जो लिखे हुए हैं यहाँ पे वो भी मत छोड़िए। आगे मैम ऑसिलेशन का एंड वेव एंड ऑसिलेशन का भी टॉपिक एक बार देख लेते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं।
सो, अगर हम बात करें, जैसे कि मैम ने बोला बिल्कुल सही बात है, सिलेबस पूरा है, पर लेकिन हमने यहाँ क्या किया है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि जो आपको बिल्कुल लिव आउट नहीं करने, वो टॉपिक हमने यहाँ मेंशन किए और ये वो टॉपिक है जो आपको पढ़ने ही पढ़ने पड़ेंगे हर सब्जेक्ट से।
हम्म
जैसे कि अगर मैं बात करूँ वेव्स एंड ऑसिलेशंस की या ऑप्टिक्स की, तो जैसे यहाँ मेंशन है कि thick and thin lens combination, lens combination से क्वेश्चन आता ही आता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और अगर हम बात करें डाइफ्रैक्शन एंड इंटरफेरेंस, पोलराइजेशन, ये तीनों चीज़ें ऐसी हैं मैम जिससे या तो इंटरफेरेंस से क्वेश्चन आ जाएगा या पोलराइजेशन से क्वेश्चन आएगा, मतलब इन सब टॉपिक से क्वेश्चन आता ही आता है।
हम्म और इक्वली एक बात और मैं बता दूं आप सभी के लिए, भले ही ये ऑप्टिक्स हो, भले ही इलेक्ट्रॉनिक्स हो, भले ही मैकेनिक्स हो।
ठीक है,
देखो बच्चे ना अक्सर कहते हैं मैम मैकेनिक्स हो गया अब मैं ये पढ़ूंगा। ऐसा कभी नहीं होता भाई, ऐसा नहीं होता। आप सब सब सब्जेक्ट्स के इजी इजी टॉपिक्स पहले जो कुछ आपको आते हैं उन्हीं में ऐड ऑन करिए। सबके लिए ओपन रहिए, तभी आप एक्सेप्ट कर पाएंगे। आप ऐसे सोचेंगे नहीं इसका मैं पूरे एडवांस लेवल तक जाऊंगा, मैं डेप्थ में जाऊंगा, तब ख़त्म करके मैं दूसरा टॉपिक उठाऊंगा, ऐसे नहीं काम कर पाएंगे। काम करना है तो सबको प्रायर सबको प्रायोरिटी देनी पड़ेगी। देयर इज़ अ रीज़न ये डोनट बना है, देयर इज़ अ रीज़न जहाँ पर परसेंटेज आपको बता रही है कि किसी एक को स्पेसिफिक इंपॉर्टेंस नहीं देनी है, सब पे इक्वली ध्यान देना है, है ना?
क्योंकि मैम अगर देखें तो ऑन एन एवरेज लगभग सबका वेटेज सेम है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये तो बच्चों में होता है मैम कि मैंने तो चार सब्जेक्ट्स पढ़ लिए, अब बाकी मैं नहीं पढ़ूंगा, ऐसा नहीं है, ये एटीट्यूड बिल्कुल नहीं रखना है।
अब चार सब्जेक्ट में से सबसे डिफिकल्ट सवाल आएगा तब क्या करेंगे?
आप हाँ, तब क्या, तब क्या करोगे, बिल्कुल सही बात है। तो इसलिए आप ओपनली सभी सब्जेक्ट्स को पढ़ो, हो सकता है जो आपको सबसे इजी लगता था उसी से सबसे ज़्यादा टफ क्वेश्चन आ जाए और जो आपको सबसे टफ लगता था उसी से सबसे इजी क्वेश्चन आ जाए। तो ये कोई भी नहीं जानता, इसलिए आपको सिलेबस पूरा पढ़ना चाहिए, क्या अटेम्प्ट करना है क्या छोड़ना है ये पेपर में डिसाइड होता है।
हम्म नेक्स्ट देख लें मैम कौन सा।
हाँ जी बिल्कुल मैम। सो नेक्स्ट हम बात करते हैं जैसे कि थर्मोडायनामिक्स के बारे में। तो थर्मोडायनामिक्स में जैसे कि आपकी kinetic theory of gases most important topic है थर्मोडायनामिक्स का। एक अकेला टॉपिक है मैम थर्मोडायनामिक्स का जो थ्री टू फोर मार्क्स कैरी करता है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात ये कि अगर मैं बात करूँ कि बहुत कुछ ही छोटे छोटे फॉर्मूलाज हैं, डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस की वेलोसिटीज़ हैं, जिनको अगर आप जानते हो तो आप इसके क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लोगे। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं first law of thermodynamics, Carnot cycle, Maxwell relations और The next topic is the phase transition.
बिल्कुल।
ये कुछ टॉपिक है थर्मोडायनामिक्स के। नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारी मैथमेटिकल मेथड्स के बारे में।
मैथमेटिकल मेथड्स के बारे में। तो मैथमेटिकल मेथड्स का भी ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट का देखा जाए तो वेटेज स्लाइटली चेंज होता रहता है year to year, but again I said this is the average out behaviour. And also जो आपको टॉपिक नहीं छोड़ने हैं, देखो ये सब टॉपिक्स आप इलेवन ट्वेल्थ से पढ़ते आ रहे हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि आपको बिल्कुल नहीं आता है, आता है बट ऐड ऑन करते जाना है। आप हायर एजुकेशन पे जैसे ही जाते हैं आप ऐड ऑन ही करते जाते हैं अपनी चीज़ों में। तो यहाँ पर भी वही है, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका यहाँ पर वेक्टर अलजेब्रा, जो आपको छोड़ना ही नहीं है। वैसे तो देखा जाए तो पूरे मैथमेटिकल फिजिक्स का सिलेबस बहुत लंबा है, बट उसमें से कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आप नहीं छोड़ सकते, जिनको अफोर्ड नहीं कर सकते कि आप छोड़ दें। नेक्स्ट कौन सा है ma'am paper?
अब next subject is your mechanics. तो अगर हम बात करें मैकेनिक्स में कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है moment of inertia. Next topic आता है आपका gravitation and central force. Gravitation में आपका कंप्लीट आ जाता है सेंट्रल फोर्सेस के बारे में भी, कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम के बारे में भी, इन सभी टॉपिक्स को आपको पढ़ना है, ठीक है। Next topic is your centre of mass, centre of mass, moment of inertia, इन सभी टॉपिक से फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो ये वो टॉपिक है जो आपको बिल्कुल भी नहीं लीव करने हैं, ठीक है। And the next topic is your centripetal force, Coriolis forces, and the last topic is your Bernoulli's theorem. तो ये कुछ ऐसे फिल्टर आउट टॉपिक हैं जो आपको या हर बच्चे को जिसने पूरा सिलेबस पढ़ा है उसको भी और जिसने नहीं पढ़ा है उसको भी, इन सभी टॉपिक्स पे एम्फसाइज ज़रूर करना है और इन सभी टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि ये वो टॉपिक हैं जिससे फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस पूछे गए हैं।
हम्म नेक्स्ट एक सब्जेक्ट और रह गया मैम, मॉडर्न फिजिक्स। अच्छा, आपने अक्सर बुक पढ़ी होगी मॉडर्न फिजिक्स की ऑर्थर बेस, उसमें ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट का छोटा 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 कुछ कुछ पोर्शन। तो यहाँ पर भी कुछ पोर्शन है आपके पास, क्या है सारे के, जैसे स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी आपको पढ़नी है, कॉम्पटन इफेक्ट से क्वेश्चन भर भर के पूछे जाते हैं, हमेशा क्वेश्चन पूछा ही गया है कॉम्पटन इफेक्ट से। उसके बाद आपके पोटेंशियल से पूछा गया, radio activity, basic nuclear properties आपको आती है बहुत अच्छे से, बस एक क्विक एड ऑन चाहिए उसमें। तो ये सब्जेक्ट्स आप बहुत अच्छे से कमांड कर सकते हैं। ये बेसिकली सब सब्जेक्ट का छोटा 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 पोर्शन है, जो मैं कहती थी ना कि सबका इक्वली इक्वली कुछ पोर्शन ले लीजिए, ये वही सारा पोर्शन है और आप बहुत आराम से परफॉर्म कर सकते हैं।
सो, चलो ठीक है मैम, एंड करते हैं हमारी सेशन को।
बिल्कुल मैम, बिल्कुल।
So thank you so much बच्चों, ऑल द वेरी बेस्ट। और ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आप लोगों को बताए गए हैं, इन हर टॉपिक को आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना है और जिन जिन बातों के लिए बोला गया है कि इन इन बातों पे आपको पूरा पूरा ध्यान देना है, उन सभी बातों को कंसिडर करो और इन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर करो। आपका iit jam का एग्जाम तो पक्का ही क्लियर हो जाएगा और एक अच्छे रैंक के साथ भी क्लियर होगा।
And also we would be very happy to know अगर आप लोग IIT JAM क्वालिफाई करते हो तो हम लोगों के लिए इससे अच्छी कुछ भी बात नहीं हो सकती है।
बिल्कुल मैम,
सो, आप बस एक प्लान काम करिए, एक इफेक्टिव काम करिए और एक अपने डिसिप्लिन को सेटल करिए। डिसिप्लिन सेटल करना इज़ क्वाइट क्वाइट इंपॉर्टेंट। आप कुछ भी करिए, एक डिसिप्लिन तरीके से करिए, एक लिमिटेशन में काम करेंगे तो बहुत अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। बट अगेन आई सेड कि इन सब चीज़ों में नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है कि भाई इतना सब कुछ कैसे होगा, ऐसा नहीं करना। अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस मेंटेन करके रखिए, उसको बूस्टअप करके रखिए। ये वो टाइम है जब आपको परफॉर्म करना है, तो परफॉर्म करने के टाइम पे पैनिक नहीं, अच्छा बूस्टअप करते हैं। तो ये बूस्टअप सेशन होना चाहिए, ना कि पैनिक बटन होना चाहिए। तो इसी के साथ आज का सेशन क्लोज करते हैं। With this I thank you everyone for watching this video.